नमस्कार, मैं हूं अतुल सिंघल। कार्यक्रम Namo Impact में आपका स्वागत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार को आठ साल पूरे हो गए हैं। इन आठ सालों के दौरान प्रधानमंत्री ने बहुत सारे नारे देश को दिए, बहुत सारे वादे किए। कार्यक्रम Namo Impact में हमने दिखाया कि नीतियों का, जो प्रधानमंत्री की जो नीतियां हैं, उनका कितना असर लोगों पर पड़ा है और आठ साल ये कैसे गुजरे, क्या-क्या उन्होंने अपने वादे पूरे किए हैं। इन सब बातों पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर नंद किशोर गर्ग। हालांकि वो विचारधारा उनकी संघ वाली, बीजेपी वाली है, लेकिन राजनीतिक विश्लेषक हैं और उनसे हम जानेंगे कि उनका क्या मानना है आठ साल के अंदर डॉक्टर साहब किस प्रकार से काम किया सरकार ने।
विचारधारा से और पर्सनल उससे माने तो मोदी जी का मैं दोस्ती भी रही है, प्रशंसक हूँ, परंतु कुछ चीज़ें जो हुई हैं उनका मेरी उम्मीद से बहुत ज़्यादा हुई हैं। शुरू के एक डेढ़ साल तो मुझे लगता था शायद ये भी भाषणबाजी हैं जो हम राजनीतिक लोग करते रहते हैं। इस खास तौर पर सफाई जैसी चीज़, भारत में सफाई की आदत सबको डाल देगा कोई आदमी, दो साल तक मुझे विश्वास नहीं था,
जी।
परंतु जिस हिसाब से फिर दो तीन साल के बाद रिजल्ट्स आने शुरू हुए और उसके बाद जो काम हुए हैं वो मैं समझता हूँ कि पूरा विश्व उसकी प्रशंसा कर रहा है, इसलिए मैं करूँ तो उसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं कि कोई ऐसी चीज़ जो असंभव लगती है लोकतंत्र के अंदर, जहाँ हर साल के अंदर दो तीन बार चुनाव होते हों और सबको खुश रखने की प्रवृत्ति ने लोकतंत्र को डिरेल कर रखा है।
जी।
फ्री बाई, सब फ्री देना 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 देना, और देश को भारत के संविधान ने भी लेने की आदत तो डाल दी। हमारे फाउंडिंग फादर्स ने बहुत बढ़िया संविधान बनाया, उनको कोई क्रिटिसाइज करने का मेरा हेतु नहीं, परंतु जितना ही बढ़िया बनाया उसके अंदर केवल राइट्स की बात है, अधिकारों की बात है, कर्तव्य जो इस समाज की मूल ताकत हुआ करती थी भारत की संस्कृति की, उसके अंदर उसमें कोई जितना स्ट्रेस डालना चाहिए था वो नहीं है। उसके कारण से हर आदमी लेना, वोट देने की बात करते हैं, उसमें देने में भी कंजूसी करते हैं, चालीस परसेंट लोग जाते नहीं हैं।
लेकिन मोदी जी ने छोड़ने की आदत डाली, लोगों से सब्सिडी छुड़वा दी गैस की।
लेकिन वही एक नई राह चुनी और सर्वसमावेशी चुनी, जातियों से ऊपर उठकर सोचना शुरू किया, पंथ संप्रदाय से ऊपर उठकर सोचना शुरू किया और किसी को खुश करने के लिए कुछ करना है उस प्रवृत्ति को धीरे धीरे त्यागा। दे रहे हैं आज के, मैं अगर दे, देने का अगर आज भी कोई पैम्पर्ड लॉट है जिसको ज़्यादा सरकार दे रही है तो वो किसान है। परंतु वो इसलिए कि किसान का फिर से उभरना भारत के लोगों को आवश्यक है। हमारे ज़माने में जब बाबा जी कहा करते उत्तम खेती, मध्यम व्यापार, निखद चाकरी, भीख निदान, उससे उन्नीस सौ दो हज़ार तक तो सोच बिल्कुल उल्टी हो गई थी 2012-13 तक कि नौकरी नौकरी नौकरी, उसके लिए सारे झगड़े, उसी के कारण आरक्षण, उसी के कारण जातिवाद, ये सब बढ़े। पर मोदी जी ने अभी भी मुझे बता रहे थे साथी कि तीन सौ, साढ़े तीन सौ रुपये का खाद का कट्टा, उसके ऊपर लगभग सात सौ रुपये की सब्सिडी दे रहे हैं मोदी जी। किसान को भी नहीं पता, मीडिया भी नहीं इसको प्रोपेगेट कर पा रहा। किसानों के लिए सॉइल हेल्थ, पशुओं के भी ऑपरेशन आँखों के भी हों। मैं हंसता था कई बार जब गाय की आँखों के ऑपरेशन की बात गुजरात में शुरू की थी। आज पशुधन के लिए आज विश्व में सबसे ज़्यादा दूध पैदा करने वाला देश भारत हो गया।
डॉक्टर साहब, आपने तीन विषय बताए। एक तो आपने स्वच्छता अभियान की बात की कि जो मोदी जी ने शुरू की, या किसानों की बात की, साथ में आपने कहा कि नौकरी की बजाय आत्मनिर्भर भारत की आपने बात की, और ऐसे कौन से तीन या चार काम ऐसे हैं जिनको आप कहेंगे कि अपने आप में एक जो है वो रिमार्केबल है, जिनका उल्लेख होना जरूरी है?
मेरा एक मानना है कि मैं क्यों डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का अध्ययन किया है, उसमें पुस्तक मेरी दूसरी भी तैयार है लगभग, जो सोच थी भारत की, मैं गांधी की सोच भी यही थी। गांधी जी की सोच से जवाहरलाल नेहरू बिल्कुल उल्टा चले। भारत का कुटीर उद्योग, भारत की कृषि, भारत आत्मनिर्भर हो, कि भारतीयों के पास हाथों की कला और दिमाग, ये दो ही तो श्रेष्ठ थे जिससे मलमल बना देते थे, जो अंगूठी में से निकल जाए। भागलपुर की जितनी चीज़ें बढ़िया थी वो सब मशीनी युग ला ला के हमने समाप्त कर लिए और बड़े बड़े स्टील प्लांट लगा दिए, आधुनिक मंदिर नाम दे दिया, कोई प्रॉफिट में नहीं चला। भिलाई, राउरकेला, दुर्गापुर, ये वो दुनिया भर की चीज़ें। और उसके सामने टाटा ने स्वदेशी को स्वावलंबी बनाया था, आज टाटा स्टील के मुकाबले एक भी नहीं बना पाए। उसके सामने जिंदल ग्रुप ने उससे भी सस्ता स्टील और उससे भी ज़्यादा बना के दिखा दिया। तो आत्मनिर्भर भारत के लिए जो कोशिश की मोदी जी ने, स्टार्टअप स्टार्टअप्स की कोशिश की, उसमें यूनिकॉर्न तक लोग पहुँच गए। वर्ल्ड के अंदर सबसे तीसरा बड़ा देश हो गया आज। ड्रोन टेक्नोलॉजी की बातें करते थे लोग, कितनी बड़ी अभी एग्जीबिशन चार पाँच दिन पहले हुई। मजाक लगता था कई बार जो शेर दिखाते थे और वो दिखाते थे मेक इन इंडिया, आज उस रियलिटी होती जा रही है।
मेक इन इंडिया का जो
डिफेंस के अंदर आज हम फिफ्टी परसेंट प्रोक्योरमेंट भारत की भारत से बनी हुई इंडस्ट्री से ले रहे हैं। और अभी तक हमने लड़ाकू जहाज़ तो बनाए थे, नेटी वाटी ये वो, पहली बार सवारी जहाज़ भी बनाकर अभी दिया है जो नॉर्थ ईस्ट में चल रहा है। पोटे हमारे जो समुद्री जहाज़ कितने बड़े बड़े, पहले सब पुराने लाया करते थे रशिया से इधर, आज अपने बन रहे हैं। तीन दिन पहले भी दो लॉन्च किए।
डॉक्टर साहब, गिनवाने के लिए आपके पास काफ़ी सारे काम हैं, लेकिन कुछ विषय ऐसे होंगे जो आपको लगता होगा कि छूट गए। किन क्षेत्रों में अभी और कार्य करने की आवश्यकता है?
मुझे लगता है कि शिक्षा, एजुकेशन, इसके ऊपर जितना हो जाना चाहिए था। अब दो साल पहले वो नई शिक्षा नीति आई है, उसका इम्प्लीमेंटेशन होने में कम से कम पाँच छः साल लगेंगे, दो साल तो कोरोना में निकल गए। इसी से जुड़ा हुआ है फिर जुडिशियल रिफॉर्म, क्योंकि जब शिक्षा पद्धति में सुधार होगा, भारतीयता को बढ़ावा मिलेगा, हम आत्मगौरवान्वित होंगे अपनी बातों से, तो जुडिशियल भी सारी नकल जो कर रहे हैं ब्रिटिश सिस्टम की, जिसमें तारीखें मिलती हैं, न्याय नहीं मिलता। सौ सौ साल पुराने मुकदमे हों, तीन करोड़ से ज़्यादा मुकदमे पेंडिंग हों, इसमें से शायद सत्तर अस्सी लाख सरकार के होंगे। अब मोदी जी कितना कह रहे हैं ब्यूरोक्रेसी, भाई कानून कायदे बदल दो, सिंपल कर दो, इस देश को जकड़न से छुटकारा दे दो। इस देश के व्यापारी को तुम काम कम करना और कंप्लायंसेज में सारा समय वेस्ट कराते हो। अभी भी पिछले महीने उन्होंने कैबिनेट सेक्रेटरी और सबके सामने का जो बेस्ट आई के कि इस देश को थोड़ा सा खुलने दो, खुलने दो, काम करने दो, तो कानून तीन चार हज़ार कानून हटा दिए हैं। अभी बहुत हटने की आवश्यकता है। जुडिशियल सिस्टम में आर्बिट्रेशन पंचों से माध्यम से फिर से काम जोर देना शुरू हुआ है। पेंडेंसी क्यों होनी चाहिए? इस देश के कितने लॉ कॉलेज हैं, लॉ यूनिवर्सिटी है, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी, उन सबको लगाओ ना इस काम में। एक अधिकारी तो आपने देना है, तीन महीने के लिए अधिकार दे दिया आपको।
बिल्कुल ठीक है।
पहले ऑनरेरी मजिस्ट्रेट बनाते थे ना अंग्रेज भी, तो आज उन चीज़ों पे आ रहे हैं। लीगल सिस्टम दो शिफ्टों में चलाओ, कोई ब्रेक क्यों नहीं चाहिए? एक एक महीने की छुट्टियाँ ये ये जो अंग्रेज़ों के टाइम से चली आ रही हैं, ये समर ब्रेक आ गई, ये विंटर ब्रेक आ गई, ये वो आ गई, छुट्टियों की आवश्यकता नहीं है। और सब छुट्टियाँ बंद करके केवल वो रिस्ट्रिक्टेड दे दो। हर त्यौहार की तीन मुसलमानों को देंगे, दो ईसाइयों को देंगे, ये बुद्ध को देंगे, ये जैन को देंगे। इस देश को छुट्टियों से एकेडमिक 200 दिन का कैलेंडर होना चाहिए। मैं 22-23 साल से देख रहा हूँ।
चलिए, इस पर भी जैसे आपके सुझाव लिए जाएंगे, बड़े महत्वपूर्ण चीज़ें आपने बताई हैं, लेकिन जो आलोचना होती है सरकार की दो विषयों को लेकर होती है, एक तो महंगाई को लेकर, दूसरा जो विपक्ष है वो ये बोलते हैं कि हिंदुत्व हिंदुत्व वाली बात या हिंदू मुस्लिम ज़्यादा होने लगा है, अगर हम स्पष्ट शब्दों में कहें तो।
होने इसलिए लगा कि पहले केवल मुस्लिम मुस्लिम होता था, और हिंदुस्तान में मुस्लिम मुस्लिम होके बांग्लादेश बन गया, पाकिस्तान बन गया। और उसके बाद फिर मुस्लिम मुस्लिम हो गए तो इस इस देश को टुकड़े करने की जो साजिशें थी, लेफ्टिस्ट की थी, जिसमें इस्लामिस्ट की थी, कट्टरवादियों की थी, वो साजिशें विफल हो रही हैं तो मीडिया में कौन है आज? मीडिया पर कब्जा मानता हूँ मैं आज भी लेफ्टिस्ट का, यूनिवर्सिटीज़ पर। वो बोलते रहेंगे थोड़े बहुत दिन और, सच्चाई तो सामने आएगी ना। कौन नहीं कहेगा कि इस देश में एक हज़ारवीं शताब्दी से पहले मुसलमान नहीं थे और आकर सब चीज़ों पे कब्जा करके नाम अपने बोर्ड लगा के बैठ गए, ये ताजमहल, ये लाल किला, ये जामा मस्जिद और सारे हमारे भगवान कृष्ण, राम, शिव, इन सब के नाम मिटाने की जो कोशिश थी वो अब विफल हो रही है। जनता भी जाग गई, जुडिशरी भी जाग गई, मीडिया भी परिवर्तन, कम से कम कुछ इंग्लिश वाले भी अब जब से रिपब्लिक
एक महँगाई पर भी छोटा सा आपका प्रतिक्रिया।
महँगाई, अगर यूक्रेन युद्ध, रशिया यूक्रेन युद्ध ना होता तो महँगाई की जो रफ्तार थी पहले सात साल कोई ऐसी नहीं थी जिसके कारण कोई किसी को चुभ रही थी। परंतु आज यूक्रेन और रशिया युद्ध से तेल की महँगाई का कारण केवल युद्ध, पूरे विश्व में खाद्यान्न के सबसे बड़ा सप्लायर यूक्रेन रूस था, उनकी कमी आनी ज़रूरी थी। युद्ध रुक जाए, चीज़ें वापस आना शुरू, सारे चीज़ें पूरे विश्व में महँगाई है। ऐसे ऐसे देशों में तख्ता पलट हो गए महँगाई से जिन्होंने कभी महँगाई देखी नहीं थी। यहाँ अस्सी करोड़ लोगों को मुफ्त में खाना मिल रहा है, तो महँगाई हल्ला मीडिया अपना करता रहे। प्याज लाल हो गया, भाई हो गया तो हो गया, टमाटर लाल। अगर किसान को दो पैसे ज़्यादा जा रहे हैं तो किसको दिक्कत है? आखिर अमूल एक मॉडल है ना हमारे सामने। किसान को अगर पचहत्तर परसेंट पैसा जाना चाहिए, जो भाव बढ़ेगा तो किसान भी जीना चाहिए, वो उसका सारा परिवार मेहनत करता है। बाकी महँगाई आर्टिफिशियल तेल वेल की हो जाएगी ठीक।
चलिए, आप शिक्षाविद भी हैं और अगर आपसे कहा जाए कि मूल्यांकन करें सरकार को, कितने नंबर आप देना चाहेंगे? निश्चित तौर पर आप ईमानदारी से देंगे, मुझे विश्वास है।
मैं कहूँगा आज की सरकार, जैसे टीना फैक्टर पहले कहा करते इंदिरा जी के टाइम में, there is no other alternative. मैं चाहता हूँ विपक्ष स्ट्रांग हो, पर विपक्ष के पास ऐसे जमूरे आ गए हैं जिनको ना भारत का पता, ना भारतीयता का पता, ना लड़ना कैसे वो पता। सरकार को आज नंबर क्या, मतलब जो रीजनल पार्टीज हैं सारी परिवारवादी हैं। DMK Karunanidhi and sons daughters, Telangana Chandrashekhar Rao sons भाई भूई ये, आंध्र प्रदेश फिफ्टी परसेंट ईसाई फिफ्टी परसेंट हिंदू मिलके एक परिवार ने लोगों को बेवकूफ़ बना रखा है। बीजू पटनायक, नाम से पता चल रहा है बीजू पटनायक, पर एक ईमानदार अच्छा मुख्यमंत्री भी हो सकता है परिवारवाद। तो परिवार चौटाला सबके सामने आगे, कितने भ्रष्टाचार अंदर, लालू सबके साथ नहीं, मतलब सारे ही अंदर जा रहे हैं ना। और हजारों शरद यादव सबसे, जिसके लिए सबसे पहले मैंने काम किया, बाईस साल बाद कोठी छुटी है। अब दूसरा शरद पवार, कैंसर सब कुछ होने के बावजूद भी पाँच दस बीस हज़ार करोड़ का आदमी होके भी पिंड नहीं छोड़ रहा है। ये लोकतंत्र में ये जो डायनेस्टीज आ गई हैं, इनको मोदी जी खुल के बोलते हैं ना, हमारे अंदर भी है ना डायनेस्टी वाले, सहायक दल हैं, पर कोई शर्म तो नहीं कर रहा। जहाँ मौका लगता है परिवारवादी पार्टियों के खिलाफ बोलने का, और मन से बोल रहा है। अब सुधार इतना ही कर दें कि इस देश में पाँच साल में एक बार चुनाव हो, बाकी सारे रिफॉर्म तेज़ी से लागू हो जाएंगे। अब कोई आदमी, हमने पहली बार सुना अगले चुनाव की चिंता कर, मीडिया आज भी चुनाव नज़दीक, अभी दो साल पड़े हैं, चुनाव आ गया, चुनाव आ गया, इसलिए हो। अरे पच्चीस साल बाद का सपना देख रहा है और दिखा रहा है।
हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर नंद किशोर गर्ग, जो चिंतक हैं, विचारक हैं, वरिष्ठ नेता हैं और शिक्षाविद हैं। उन्होंने कई मुद्दों पर अपनी खुल के राय रखी, साथ में ये बताया कि न्यायपालिका और शिक्षा के क्षेत्र में अभी काफ़ी कार्य किया जाना है। हम उम्मीद करेंगे कि प्रधानमंत्री तक ये बातें पहुँचें और इस पर तेज़ी से कार्य सरकार करे। और प्रधानमंत्री ने जो काम किए हैं उसमें कुछ चीज़ों की यहाँ पर चर्चा छूट गई, जैसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, धारा 370 और तीन तलाक जैसे ऐसे महत्वपूर्ण विषय थे जिनको कोई नहीं मानता था कि हो पाएंगे, लेकिन इन आठ वर्ष के दौरान हुए हैं और उम्मीद की जानी चाहिए कि आगे आने वाले समय में भी सरकार की तरफ से कुछ सुधारवादी कदम अवश्य उठाए जाएंगे। कैमरा पर्सन वीरेंद्र मिश्रा के साथ अतुल सिंघल, दिल्ली।